नमस्कार स्वागत है अब सभी का बिहार समाचार में आप सभी से अनुरोध की इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दिजेगा तो चले शुरुआत करते हैं आज की पाली और बड़ी ख़बर से तो चले पाली ख़बर में देखे कॉमेडियन राजु स्रिवस्तवा का निदान दिल्ले एमस में लिया अंतिम सास बाड़ी ख़बर बॉलिवूर्ड गलियारे से आ रही है जहां कॉमेडियन राजु स्रिवस्तवा का निदान हो गया उन्होंने दिल्ले एमस अस्पताल में अंतिम सास ली है पिछले कई दिनों से उनकी तबियत खराब चल रही थी आपकी जानकारे के लिए बता दे के राजु स्रिवस्तवा 42 दिनों से एमस में एडमिर थी राजु स्रिवस्तवा को 10 अगस्त को इलाज कले एमस में बरती कराये गया था 58 साल के उम्र में उन्होंने अंतिम सास ली है बाड़ी कबर में देखे बिहार में तेज गाड़ी चलाने वाले हो जाई सावधान पकड़े गए तो रद होगा लाइसेंस बिहार के वैसे लोग जो गाड़ी फुली स्विड में चलाते हैं आप वे सावधान हो जाएं क्योंकि ट्रैफिक पुलिस की आप पर पैने नजर रहने वाली है तेज गाड़ी चलाना आपके लिए मुसिबत साबित हो सकती है क्योंकि पकड़े जाने पर आपका ड्राइविंग लाइसेंस रद कर दिया जाएगा पिछले दो दिन की बात करें तो 30 ऐसे लोग पकड़े जा चुके है जिनका ड्राइविंग लाइसेंस रद करने के लिए पुलिस सरक्त में आ गई है कई सालों से पटना में गंगापद, अटलपत और दीगा एम्स एलिवेटेड रोड इत्यादी तेज रब्तार सड़क का निर्मान हुआ है इन पर कई बायकर सनाक यवल खतरनाक तरीके से बायकर चलाते हैं बलकि जान को जोकिम में डाल कर इस्ट पुलिस ने उन सभी तीस चालोकों के ड्राइविंग लाइसेंस रद करनी के अनुसन सकी है बाड़ी कबर में देखे बिहार में आज भी मौसम रहेगा सुहाना उन्नी जिलों में अलर्ट जारी बारिस के साथ बजरपात किया संका जहां बिहार में इन दिनों जमकर बारिस हो रही है लोगों को गर्मी से राहत भी मिले है किसानों के लिए ये काफी अच्छा समय है वही कूछ जिलों में इसका बुरा असर भी देखने को मिल रहा है बित दिन बीजलिक गिरने से बिहार में गारालों की मौत भी हो चुकी है मौसम बिभाग ने लोगों को अलर्ट गालन का पालाण करने को कहा है बता दे कि 19 जिलों में बारिस और बजरबात को लेकर एक वर फिर से मावसम इभा के द्वारा आलड़ जारी कर दिया गया है इनी जिलों में आज बारिस होने के अच्छी सम्हावना है वहीं बाकी जिलों में भी मौसम सुहाना रहने के उम्मीद है मौसम विवा के अनुसार आज बिहार के 19 जिलों में अच्छी बारिस होगी इनी जिलों में में गजन के साथ वजरबाद के प्रबल सम्हावना है इसमें पठना पुर्वी चमपा रंगोपाल गंज, सिवान, सारन, बकसर, भोजपूर, केमुर, रोहतास, औरंगाबाद, अर्वल, गया, जहानाबाद, नालंदा, नावादा, सेखपूर, लखिसराई और बेगुसराई सामिल है बाड़ी कबर में देखे, बीजेपी के सामने कवे लालो जुकेगा नहीं, राज परिसत की बेढग में बोले, 2024 में देश से भगा देंगे जहला लबे समय के बाद, विहार के राजनिते में अक्टेवग हूए है, अर्जेडि सुप्रिमो लालो प्रसाद यादव ने बीजेपी पर जम कर हमला पूला है आरजडी राज परिशत की बेड़ग में लालो यादव ने बीजेपी के दंगाई पाड़ी बताते हुए कहा कि दंगाई को सामने हार पाड़ी जुकी है लेकिन मैं अब तक जुका नहीं हूँ उन्होंने कहा कि अगर मैं उनके आगे जुक जाता तो साइद मुझे जेल नहीं जाना पड़ता लेकिन इतना कुछ होने के बाद भी मैं अपने बातों पर कायम रहा हूँ आरजडी सुप्रेम लालू प्रसाद यादव ने कहा कि RSS BGP से हमारी पुरानी दुस्मनी है वे लोग हमें जुकाने की पूरी कोसिस कर रहे तो लेकिन मैं नहीं जुका और नहीं जुकने वाला हूँ उन्होंने साबतर पर कहा कि नितिश कुमार विबक्ष को एक जूट कर रहे हैं और इस बार दोजर चोविस में BGP को दोल चटा कर रहेंगे इसके अलावा लालू प्रसाद यादव ने कहा कि जब मैं बिहार का मुख्य मांत्री था तो गरीबों के लिए घार और जोपडियों में जाकर महिलाओ से पूछता था कि कुछ खाना बना है क्या वे खाने में मुझे माकाई की रोटी और सबजी किलाती थी ऐसा करने से अपने पन का पता चलता है मेरी सरकार में सब लोग प्रेम और कुशिस रहते थे उन्होंने कहा कि जब से बिहार में महागडबंदन की सरकार आई है तब से बीजेपी जंगल राज का रट लगा रगी है उन लोगों का मकसद सिर्फ सरकार को तोड़ना है लेकिन बीजेपी बैठक में राज बरसाय पाड़ी के प्रदेनेती सामिल वे वही आरजडी सुप्रीमों लालो प्रसाद सरद यादव तेजस्वी यादव समेद पाड़ी के सबी बड़े नेता और कारकरता मौजुद रहे बैठक को समोधित करते विया वो पुमुईक मंतर तेजस्वी याद बनने से पूरे देश में अच्छा संदेश गया है इतने आसानी से बिहार में महागड मंदन की सरकार बन गए बीजेपी वालों को आता पता तक नहीं चला हमारी जितनी भूमिका है उतना आप लोगों की भूमिका है साथ तजस्वी यादव ने कहा कि बेपक्च को दबान बिहार में जारी सियासी हलचल के बीच एक बड़ी खबर सामने आई है राज के खनर मंद्र डक्टर रमानाद यादव ने बीजेपी के राजसवा सांसद सुसील कुमार मोदी के किला मनहानी का परिवाद दाखिल किया था रमाना यादव का सुसील मोदी पर आरोपे की उन्होंने ललित यादव, रमानाद यादव, सुरेंदर यादव और करतिक कुमार का नाम लेते वे कहा कि ये लोग अवराधिक फृष्ट भूमी के हैं ललित यादव वह वेकती है जुन्होंने ड्राइवर दिना नात बेढ़ा का नाकोन उखाड लिया था इस घटना पर फ्लेट को भी सुसील मोदी का होने का दवा किया था इसके बाद सुसील मोदी ने उन्हें कूली चुनोती दे दी और कहा कि यदि आप इसे इसपश्ट नहीं करे तो मैं आपके खिलाब केस दर्ज करूँगा और अंदर में ऐसा ही हुआ सुसील मोदी ने रमानाद के खिला परिचालन ठब कई ट्रेने हुई परभावित जिया बिहार के सासाराम जिले से गुजरने वाली गया दिन द्यालू पाइदाय रेल मार्ग पर बुद्वार की अगले सुब कुमार स्टेशन पर एक माल गाड़ी बेपर्टरी उतर गई जिससे गया दिन द्यालू पाइदाय रेल मार्ग बादित हो गया है इस दूर घटना से गया हावडा मुगल सराय लाइन पर 14 पेसंजर ट्रेनों को परिचालन प्रभावित सभी ट्रेन अलग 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 स्टेशनों पर रुकी है इधर पूर्व मैद रेलवी के सिप्यार विरेंदर कुमार ने बताए कि अधर ट्रेनों की फस्से होने की जानकार ती है इस एक अबर में देखे नितिस केबिनेट मीटिंग में सोलो प्रस्ताओं पर लगी मोहर 12 जिलों में बनेगा औवी सी पलाश्टू का इन्ना विद्द लए जिहा मंगलवार को वी नितिस केबिनेट की मीटिंग में कूल शो प्रस्ताओं को पारित कर दिया गिया है आपकी जानकार एक लिए बदा दिकिस सुवे के बारा जिलों केमूर सुपोल पूर्वी चंपरन सिवान जहानाबाद मुझापरपूर खगड़िया सिकपूरा गोपाल गंज बेगुसराई भोजपूर और बक्सर में 526 की चमताव वाले 12 अभी से आवासी प्लश्टू बाली का उच बिदाले के बवन की निर्मान की स्विकिर्ती दे गई है इसके लिए कूल अनुमानित लागत लगबग 550 कड़ रुपे की मांजुरी दी गई है इस उजना के जरिय लगबग 6216 लावाविन्त होगी बड़ी खबर में द केबिनेट की बीठक में तजसवी आदव के स्वास्ती विवाग के लिए कई बैसले लिए गये है इस केबिनेट में स्वास्ती भिवाग के लिए 7990 पदो का स्रेजन क्या गया है वही चपरा और समस्तिपूर में नए मेडिकल कोलेज खोलने का प्रास्ता विपास किया गया है इसके अलावी सदर अस्वतालों में ड्रेसर के पदो किस रिजन की स्विक्रती दी गई है चपरा मेडिकल कोलेज के लिए 423 नए पदो किस रिजन की स्विक्रती दी गई है केबिनेट की बेटंग में बिहार के 35 सदर अस्पतालों में ड्रेसर के अतरीक्त पदों किस रिजन के आवसकता को देखते वे कूल 210 पदों किस रिजन के स्विक्रती दिगई है बाड़ी खबर में देखे बिहार में बंपर बहाली सिविल कोड में 7,692 पदों पर निकली है वेकेंसी आज से करे ओलाइन अविदन जिहां बिहार के वावोस से जो 10 लाक नोकरी देने का वादा किया गया था वो अब पूरा होते दिख रहा है राज के सिविल कोड में बंपर बहाली निकली है इस बहाली के तहद कलार के स्टोनों ग्राफर कोड रिडर सा गवाईल लेका कोर चपरासी के कूल 7,692 पदों पर भरती होगी इसके लिए ओलाइन अपलाई करना होगा अबियारती इसके लिए आज से आवेदन कर सकते हैं वहीं 20 अक्टूबर 2022 के बाद एप्लेकेशन की प्रक्रिया बंद कर दी जाएगी साथ ही आपको बता दे कि इन सबी पदों पर अपलाई करने के लिए किसी भी अभियारती की उम्रे किस से 30 साल तक होनी चाहिए वहीं अगर महिलाओ, EBC और OBC की बात करें तो इन्हें 3 साल की छोट दी गई है यानि वे 40 साल तक की उम्र तक आविदन कर सकेंगे वहीं SC और HD के महिलाओ और पूरुस को उम्र सिमा में 5 साल की छोट मिली है इचुक अभियारती की योगता की बात करें तो दसी पास लेकर ग्रेजोसिन की हुए छात्र इन पदों के लिए आविदन दे सकेंगे और लाइन आविदन भरने के लिए चात्र www.district.ecode.gorman.in.partner पर जाकर आविदन कर सकते हैं गबर में देखे बिहार बोर्ड से पुराने सर्टिपिकेट वा मार्क सिट निकलना हुआ महंगा देने होंगे अब इतने रुपिये जिह अबिहार बिदाले परिचा समिती ने ओच मायदमिक परिचा के लिए बिबिन कागजातों के लिए एक संसोदी सुल्क जारी कर दिया गया है आब 15 वर्स एवं 15 वर्स के बाद कागजात निकलने के लिए 25 रुपिये देने होंगे ऐसे में 1980 से पहले वाले स्टुडेंट अगर अपना प्रमान पत्र निकलना चाहते है तो इसके प्रोसेस के लिए प्रोसेस सुल्क देना होगा प्रोसेस सुल्क अलग अलग निधारित की गई है पहले बोर्ड दुवारा प्रोसेस सुल्क नहीं ली जाते थी बोर्ड द्वारा आयोजेत 5 सितंबर 2022 की बेड़क में यहां निने लिया गया है वहीं 16 सितंबर को बोर्ड सचिव ने इसे लागू कर दिया है इसके बाद बोर्ड की सभी 9 प्रमंडल के छेत्रे कार्याले में से सो मौर को नोटिस बोर्ड पर चिपका दिया गया है आज के लिए बस इतना ही इसी तरह बिहार के डेली नियूज देखने के लिए आप अमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें